गुड मॉर्निंग ओल ओफ यू वेलकम टू यो ऑन चैनल एस इंग्लिस ग्रामबर कलासेज जैसे कि हमने रास्तान हाइकूट लडिसी और सेट दोजर बाई से एकजाम के लिए इंग्लिस के स्लेबस को पूरा करने के लिए एक सीरीज को सुरू कर रखा है उसी सीरीज को बिले एक वीडियो अपलोड कर दिया है वो यदि नहीं देखा है तो प्लेइलिस्ट में जाके देख लीजिएगा और आज हम स्क्विंस ओप्टेंस का सेकंड वीडियो बनाने जा रहे हैं आ तो रूल देखिएगा नेक्स्ट रूल हैं हैड़ बैटर वूड रादर लेट टीन वर्ण हैं हैड़ रादर और यह यह सेंटेंस में आ जाय तो इनके बाद हमेशा वर्ण की फेस्ट वर्म यंजे करते हैं फिरूले Metallies है यू हैड बैट करने चाहिए यो यह जा है यह दो टेकर और डूना है तो यहाँ पे स्टड फोर्म कर देगा ठीक है तो आप और रूल याद है तो इसको स़ई कर Cक्ते हो ठीक है आपको याद रखना है है बडर की वाद में फैस परमाती है यह अच्छा होगा कि आप अपना फेश से साफ कर लो अपना फेश से भोलो इसलिए इसकी बाद भी वर्व की फैर्ष पर म्योजे करते हैं स्टे मिन से थहरना थिक है कि इस रूरोन और लिए तरफ अगे बढ़ते हैं जरून की तरफ है तो के बाद है कि फैस्ट वर्म्योज करते हैं यह तो हम पढ़ते ही शोथे क्लासों से कि यह से करते हैं इस एक जांपल है यहाँ पर पर ङॉर्जेंट और टू के बाद वर्ब की फैस्ट वर्म आ गई वह नूजबेपर पढ़ने के लिए वहां जाता है ठीक नेक्स संटेंस है ही विल गो देखो यह पर्जेंट में था और यह क्या है फ्यूचर में है यह फ्यूचर में है ही विल गो देखो दियर टू रीड नूजबेपर सेम संटेंस है वह अखबार पढ़ने के लिए वहां जाएगा ठीक है यह पर्जेंट का है और फ्यूचर का है लेकिन टू के बाद वर्ब की फैस्ट वर्म ही आई है दोनों में कहने का मतलब यह है कि tense कैसा भी हो two के बाद हमëसा वरंव कि फेश्च वर्म आती है ठीक है यह rule भी एकदं clear हो गया next इसी rule को आगे बढ़ाते होई देखे है कि कुछ वरंव ऐसी होती है कुछ वरंव ऐसी होती है जिन में 2 की वश्यक्ता नहीं होती है हमेशा वह वर्ब की फैस्ट वर्म ही रहती है उनके आगे infinitive लगाने की वश्यक्ता नहीं होती है Therefore dare सहास करना need वश्यक्ता hear सुनना feel मैसुस करना no जानना make बनाना help सहायत्य करना late bid निलामी करना सी देखना यह वर्ब हैं इनके बाद जो वर्ब आती है उनमें टू लगाने की आवस्था नहीं होती है तो एक्जांपल देखिएगा प्लीज हेल्प मी लिफ्ट इस बोक्स से तो करपया मेरी इस बोक्स को उठाने में मददे कीजिए के दो वर्ब इसमें एक हेल्प है और एक लिफ्ट है दोनों आ गये कहीं भी इंप्रियू लगाने की आवसे का आती है पलीज और कारणी वालाग warum से अंदर आते हैं वैसे फैन्स में काम में लिए जाती है कोई वर काम में नहीं आती है आठी कोरण से जुड़ा होता है फिलिच सब्सक्राइबर होता है हुआ अठीक है थो इसे भी स grac let me see head me sing उसने मुझे गाते हुए सब heraus के से पहले कोई यूज नहीं हुआ है hail तो से बढ़ते हैं या ड्रूल के तरफ घट मैंक ृ मैक और कोज इनको कोजुटीव सिपते वर्ब हैं कि कोज़ुटीव वर्ब किसे कहते हैं परसना तो यह हैं कि ए चार हेयो गेट मैंक और कोज इन चारों वर्ब्स को कोजटिव वर्ब कहते हैं तो कोजटिव वर्ब किसे कहते हैं कोजटिव वर्ब वह होती है जिसमें करता स्वेम कारिये नहीं करके किसी दूसरे से करवाता है उसे कोजटिव वर्ब कहते हैं जैसे एक्जांपल देखेगा उसने एक कारीगर से वाइट वास सफेदी करवाना इस हाउस अपने घर के उसने एक कारीगर से अपने घर की सफेदी करवाई यानि कि खुद काम नहीं किया किसी कारीगर से ना घर की सफेदी करवाने काम करवाय गया है तो यह क्या है गोट यहां पर कोजुटिव वर्व है ठीक है यह दूसरे से काम करवाने का काम कर रही है नेक्स्ट रूल देखिएगा he caused a washerman to wash his clothes से उसने एक धोबी से अपने कपड़े दुलुवाई कोज्ड देखिए वर्व रही यह भी कोजुटिव वर्व है उसने एक धोबी से अपने कपड़े दुलुवाई यहां पर भी कोजुटिव वर्व काम कर रही है अपना किसी दूसरे से कारिय करवा रही है next sentence से I have my sister stitch my shirt मैंने मेरी बहन से मेरी शर्ट सिलवाई कि मैरी बहन से शिलवाई यादि खुद ना सील कार में च्रहा रहा है next sentence देखिएगा he made us laugh in the class he made us उसने हमें हसाया laugh हसाया in the class उसने हमें क्लास में हसाया यानि कि दूसरे ने क्या है हसाया है खुद नहीं हसे दूसरे ने हसाया है इसलिए इसमें भी ये made है cognitive वर्व अपना कारिय कर रही है दूसरे से कारिय करवाया जा रहा है next rule देखेगा next rule में देखेंगे कि कुछ वर्व ऐसी है जिनके बाद वर्व की फैस्ट फ़र्म पलस आईजी आती है ठीक है वहाँ पर इन्फिनिटीव क्या आवसेता है नहीं होती है वर्व की फैस्ट फ़र्म पलस है आईजी आईजी वाली फ़र्म में यूज करेंगे देखो कौन से है यह है without, on, off, for, instead of, need, help, mind, by यह है इनके बाद में हमेशा वर्व की फैस्ट फ़र्म पलस है आईजी आती है यह भी आपको ध्यान में रखना है वह है दोड़ा बिना रुके वह है बिना रुके दोड़ा विदाउट आगया इसके बाद में हमेशा वर्व की फैस्ट फ़र्म पलस आईजी आगया है ठीक है इस रूल के अकोर्डिंग शी कुड नोट हैल्प है वीपिंग, हैल्प आगया भी जो किये रहा हेल्प हेल्प आगया और हेल्प की बाद में कौन सी फोर्म आ गई है आएंजी वाली फोर्म में आ गई है वह है अपने आपको रोई बिना नहीं रोक सकी ठीक है हेल्प का मतलब यहां पर मदद करना नहीं है हेल्प का मतलब मदद करना नहीं है वह अपने आपको रोई बिना नहीं रोक सकी यह इसकी हिंदी बनती है हर हेर नीड्स कटिंग नीड्स इसमें भी है आवसिक्ता इसके बाद भी आएंजी वाली फॉर्म यूज करने चाहिए उसे अपने बालों को कटाने की आवसिक्ता है तो इस परकार से हमने यह रूले पढ़ा है अब आगे हम अगले रूल की तरफे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट रूल क्या कर रहा है एंड आया इसमें कि दो सब्जेक्ट एंड से जुड़े हों तो उनमें कौन सी वर्ब यूज करने चाहिए सिंगूलर करने चाहिए या हो और वो end से जुड़े हो तो वहां पर plural करते हैं यह एक ही वश्तु की तरफ इसारा कर रही हो तो उसे singular subject मानेंगे और वहां singular वर्व ही ूजे करते हैं example के मादर्व से समझते हैं देखिएगा जब दो subject में end हो that case year पहला subject हो गया end से जुड़े है अकाउंट दूसरा सब्जेक्ट है है यह गोन जा चुके हैं केशियर और अकाउंटेंट जा चुके हैं तो यहां पर है जो पलूरल हेल्पिंग वरब आई है वह यहां पर यह दोनों अलग अलगे देखती हैं ठीक है नेक्स देखेगा इससे और भी कलियर हो जाएगा देखेगा पहले संटेंस में केशियर से पहले अर्टेकल आया है अकाउंटेंट से पहले आर्टीकल आया है है और इससे पहले आर्टीकल नहीं है तो इसका मतली यह हुआ कि ك soph they accountant यह जो के़ भी है और accountant भी है इसलिए ही सिंगुलर हैल्प यह तो इस परकार से यह आपको ध्याने रखना है वेस Hog तो हम प्रजक्ट वर्ब एग्रिमेंट नाम के टॉपिक में भी पढ़ेंगे ठीक है नेक्स डूल देखिएगा फ्यूचर कंटिनुऊस टेंस वेन पर्जेंट सिंपल और सिंपल पर्जेंट पलस वेन एज फ्यूचर कंटिनुऊस यह फोर्मूला बताया है मेंने कि वेन इसके अंदर हो तो एक साइड में फ्यूचर कंटिनुऊस हो तो दूसरी साइड में हमें पर्जेंट सिंपल टेंस यूज़ करना चाहिए ठीक है इसी प्रकार से वेन और एज की बारें पताया है यह उल्टा कर दिया वेन एज में एक साइड में सिंपल पर्जेंट है तो दूसरी साइड में क्या होगा पिट्रेंट ए रहा है तो एक साइड में फ्यूचर सु है फ्यूचर कंटिनुऊस करना है तो दूसरी साइड में अमेに क्या करना है पर्जेंट सिंपल एंस यूज़ करना है इस रूल का एक्जांपल देखिएगा ही विल बी वाटरिंग दे प्लांट से वें यू गो दियर वह पोधों को पानी दे रहा होगा वें यू गो दियर जब तुम वहां जाती हो देखो यहां वें के बाद में क्या गया पर्जेंट सिंपल टैन से आया है तो वें से पहले फिर क्या आया फ्यूजर कंटिनूस टैन से आया है इस रूल को क्या कर रहा है फोलो कर रहा है ठीक ह तो इस परकार से हमने sequence of 10 से complete rule को हना पढ़ लिया है और उमीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा को doubt हो तो comment की मादम से मुझे पोच सकते हैं मैं आवज से ही doubt दूर करने का प्रियास करूँगा ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाद दीजिएगा thanks for watching